नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे 1857 की क्रांति के परिणाम। इसको आप प्रभाव भी बोल सकते हैं। 1857 की क्रांति का प्रभाव बोलिए या परिणाम बोलिए। इसके पहले मैंने आपको बता दिया है 1857 की क्रांति की घटनाएँ, क्रांति की कारण और क्रांति के असफल होने के कारण, ये सारी चीज़ें मैंने बता दिया है। तो आज हम लोग बात करेंगे 1857 की क्रांति के बाद क्या-क्या परिणाम सामने आए, कंपनी की नीति में क्या परिवर्तन आई, भारतीयों के प्रति अंग्रेजों की दृष्टिकोण में क्या परिवर्तन आया, ये सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे एक एक करके। 1857 की क्रांति के परिणाम देखिए, 1857 की क्रांति का भारतीय जनमानस पर गहरा प्रभाव पड़ा। यद्यपि क्रांति असफल हो गई थी, इससे अंग्रेजी शासन के प्रति कटुता में वृद्धि हुई। देखिए, क्रांति असफल तो हो गई थी, लेकिन इससे हुआ क्या कि अंग्रेजी शासन के प्रति भारतीयों में अब एक घृणा की भावना आ गई, कटुता की भावना आ गई। भारतीयों को ज्ञात हो गया था कि राष्ट्रीय भावना के अभाव में कोई आंदोलन सफल नहीं हो सकता, अतः शिक्षित वर्ग के, शिक्षित वर्ग नेतृत्व के लिए सामने आया। मतलब भारतीयों को ये पता चल गया था इस क्रांति के बाद कि जब तक हम संगठित नहीं होंगे, हमारे अंदर एकता की भावना नहीं आएगी, राष्ट्रीय एकता की भावना नहीं आएगी, तब तक हम किसी भी आंदोलन को सफल नहीं बना सकते। तो इसलिए अब क्या हुआ कि एक शिक्षित वर्ग नेतृत्व करने के लिए सामने आया और आप देखते हैं इसके बाद लगातार 1947 तक, आज़ाद होने तक आंदोलन पे आंदोलन चलते रहते हैं। अंग्रेजों की नीति में भी आधारभूत परिवर्तन आया, जिससे प्रशासन में परिवर्तन हुआ। इस प्रकार इस क्रांति के दूरगामी परिणाम हुए जो निम्नलिखित हैं। अब हम एक एक करके परिणाम देखते हैं। देखिए, सबसे पहला है संवैधानिक परिवर्तन। ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, संविधान में परिवर्तन कर दिया। अपने संविधान में नहीं, भारतीयों के लिए जो कानून बना था उसमें परिवर्तन किया गया। और फिर लिखा है कंपनी के शासन का अंत, तो ये भी आपको याद रखना है। देखिए, 2 अगस्त अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी को ब्रिटिश संसद ने भारत शासन अधिनियम पारित करके भारत में कंपनी का शासन समाप्त कर दिया और ब्रिटिश संसद ने शासन ग्रहण कर लिया। ब्रिटिश संसद यानी कि आप कह सकते हैं जो वहाँ की महारानी थी, उन्होंने अपने हाथों में ले लिया भारत का शासन, प्रशासन, सब कुछ आप कह सकते हैं। मतलब पहले क्या होता था इस क्रांति के पहले कि कंपनी ही देखती थी शासन प्रशासन पूरा, उस पर पूरा उत्तरदायित्व था। लेकिन ब्रिटिश सरकार ने यह माना कि ये जो क्रांति हुई है ये ईस्ट इंडिया कंपनी की वजह से ही हुई है, उसकी गलत नीतियों के कारण हुई है। इसलिए ब्रिटिश सरकार ने क्या किया कि उसके हाथों से नियंत्रण ले लिया और भारत का पूरा नियंत्रण किसके हाथ में दे दिया, ब्रिटिश संसद या आप कह सकते हैं महारानी विक्टोरिया के हाथों में। महारानी जो भी वहाँ महारानी रही होंगी उसमें विक्टोरिया ही थी।
बोर्ड ऑफ कंट्रोल तथा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को समाप्त कर दिया गया। ये दो संस्थाएं थी जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को नियंत्रित करती थी, बोर्ड ऑफ कंट्रोल तथा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। तो जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का नियंत्रण समाप्त कर दिया गया तो इन संस्थाओं को भी समाप्त कर दिया गया। भारत के प्रशासन के लिए भारत सचिव को नियुक्त किया गया, एक नया पद बनाया गया भारत सचिव, जिसकी सहायता के लिए पंद्रह सदस्यों की एक परिषद का निर्माण किया गया। अब देखिए, ये जो भारत सचिव पद था ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की जगह पर लाया गया था, क्योंकि बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स जो था इसको हटा दिया गया, तो इसकी जगह भारत प्रशासन के लिए एक नया पद लाया गया था जिसको भारत राज्य सचिव कहते हैं। और इसकी सहायता के लिए, यानी भारत राज्य सचिव की सहायता के लिए पंद्रह सदस्यों की एक परिषद भी होती थी। अधिनियम में क्राउन ने उन सभी संधियों को स्वीकार कर लिया जो कंपनी ने किया था। गवर्नर जनरल को वायसराय कहा जाने लगा। तो ये भी याद रखिए कि जो भारतीय गवर्नर जनरल होते थे उनको अब वायसराय कहा जाने लगा। और प्रथम वायसराय कौन बना? Lord Canning. क्राउन ने उन सभी संधियों को स्वीकार कर लिया था जो कंपनी ने की थी। इसका मतलब यह हुआ कंपनी ने विभिन्न देशी रियासतों के या राज्यों के साथ जो भी संधियाँ की थी उन सारी संधियों को क्राउन ने स्वीकार कर लिया कि वो आपकी संधियाँ वैसे बनी रहेंगी, उसमें हम हस्तक्षेप नहीं करेंगे। तो ये पहला परिणाम यही हुआ क्रांति का कि संवैधानिक परिवर्तन हुआ। अब महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र आता है, ये भी एक बहुत बड़ा परिणाम कहा जा सकता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति अंग्रेजों की नीतियों के विरुद्ध अविश्वास के कारण हुई थी। इस लाइन का यही मतलब हुआ कि चूँकि अंग्रेज जो भी नीतियाँ बनाते थे उनमें भारतीयों को विश्वास नहीं रह गया था, अविश्वास हो गया था, तो इसी कारण क्रांति हुई थी। भारतीयों के संदेहों को दूर करने के लिए महारानी विक्टोरिया ने घोषणा करते हुए राजाओं को दत्तक पुत्र लेने का अधिकार प्रदान किया और हड़प नीति को त्याग दिया गया। मतलब अब कह दिया गया कि आपके राज को हड़पा नहीं जाएगा, आप चाहें तो दत्तक पुत्र गोद ले सकते हैं। घोषणा में कहा गया कि अब देशी राज्यों का अंग्रेजी राज में विलय नहीं किया किया जाएगा। यह भी कहा गया कि प्रशासन भारतीयों के हितों के संरक्षण में किया जाएगा, उन्हें बिना किसी भेदभाव के सरकारी, यहाँ सरकारी होगा, सरकारी नौकरी में पार्टिसिपेट करने दिया जाएगा, यानी उनको सरकारी नौकरियाँ भी दी जाएंगी, उसमें वो भाग ले सकते हैं, प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठ सकते हैं, उनके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें महारानी विक्टोरिया ने अपने घोषणा पत्र में कहा। तीसरा महत्वपूर्ण परिणाम था सैनिक संगठन में परिवर्तन कर दिया गया।
अंग्रेजों ने भारत में अपनी सैनिक संगठन को मजबूत बनाया, जिससे अठारह सौ सत्तावन की पुनरावृत्ति ना हो सके। मतलब अंग्रेजों ने अब सैनिक संगठन को थोड़ा और मजबूत बनाया ताकि अठारह सौ सत्तावन की जैसी घटना फिर से ना हो सके। यह निश्चय किया गया कि भविष्य में यूरोपीय और भारतीय सैनिकों का अनुपात एक अनुपात दो रखा जाएगा। पहले अनुपात क्या होता था? पहले अनुपात होता था एक अनुपात पाँच, यानी एक यूरोपीय तो पाँच भारतीय होते थे। लेकिन अब ये क्या कर दिया गया, एक यूरोपीय तो दो भारतीय, मतलब भारतीयों की संख्या घटा दी गई। ऐसा इसलिए किया गया ताकि अगर कहीं विद्रोह हो तो भारतीय सैनिकों की संख्या कम रहे, क्योंकि भारतीय सैनिकों ने ही विद्रोह आरंभ किया था। अब ये देखिए आगे क्या हुआ, तोपखाने में केवल यूरोपीय रखे जाएंगे, यूरोपीय सैनिक। जो तोपखाना था वो पूरा किसके नियंत्रण में दे दिया गया, तोप वगैरह थी वो यूरोपीय सैनिकों के नियंत्रण में रख दिया गया। इसके साथ ही क्राउन की और कंपनी की सेना को मिलाकर एक कर दिया गया। एक ही रेजिमेंट में अब विभिन्न धर्म तथा वर्गों के भारतीयों को रखना आरंभ कर दिया गया। यूरोपीय सैनिकों को देश के विभिन्न केंद्रों में इस प्रकार नियुक्त किया गया जिससे सारे देश पर नियंत्रण रखा जा सके। मतलब अब क्या किया गया कि जो यूरोपीय सैनिक होते थे उनको देशों में, यानी पूरे देश में, भारत देश में कई जगह रख दिया गया, अलग-अलग क्षेत्रों में उनको नियुक्त किया गया, पूरे देश में उनको फैला दिया गया यूरोपीय सैनिकों को, ताकि कोई भी अगर गैर कानूनी कार्रवाई होती है या विद्रोह जैसी घटना पनपने की चांस आते हैं तो पहले से ही अंग्रेज़ों को पता चल जाए। मतलब पूरा नियंत्रण रखने के लिए यूरोपीय सैनिकों को फैला दिया सारे देश में। भारतीयों, भारतीय सैनिकों को घटिया हथियार दिया जाने लगा। भारतीय सैनिकों को स्थानीय क्षेत्र से हटाकर दूरस्थ केंद्रों में भेजा गया जिससे वह विद्रोह ना कर सके। मतलब उनके अपने स्थान से, मान लीजिए कोई अवध का सैनिक है तो उसको अवध में ना, ना रख करके दक्षिण भारत में भेज दिया गया, राजस्थान में भेज दिया गया, ऐसा किया गया। मतलब उनके निकट स्थान से हटा करके दूरस्थ केंद्रों में भेज दिया गया ताकि वो विद्रोह ना कर सकें। फिर है चौथा महत्वपूर्ण परिवर्तन क्या हुआ, परिणाम क्या हुआ, फूट डालो और राज करो की नीति का आरंभ हुआ, अंग्रेजों ने किया। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में हिंदू और मुसलमानों की एकता का गहरा प्रभाव अंग्रेजों पर पड़ा। उन्हें स्पष्ट हो गया कि अगर उन्हें भारत में राज करना है तो इस एकता को तोड़ना होगा। उन्होंने विभिन्न उपायों द्वारा हिंदू और मुसलमान में मतभेद करना आरंभ कर दिया। इसका परिणाम यह हुआ कि सांप्रदायिकता की भावना पनपने पनपने लगी। इस प्रकार फूट डालो और राज करो की नीति आरंभ हुई। मतलब अंग्रेजों ने देखा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज भारतीय मुसलमानों और हिंदुओं ने बहुत बढ़ चढ़कर एकता के साथ पार्टिसिपेट किया है। एक अभूतपूर्व एकता दिखी जो पहले कभी नहीं दिखी थी। मतलब हिंदू मुसलमान एक साथ होकर क्रांति में उतरे। तो अंग्रेजों को लग गया कि अगर ऐसा होता रहेगा तो फिर हम ज़्यादा दिन तक नहीं रह पाएंगे। तो उन्होंने फूट डालो, यानी कि एक प्रकार से इन दोनों को अलग करो, इनमें मतभेद पैदा करो।
इसकी नीति आरंभ की। और जब ये अलग अलग रहेंगे तो इनकी शक्ति बट जाएगी तो हम राज कर पाएँगे। यानी फूट डालो और राज करो की नीति उन्होंने आरंभ की और विभिन्न उपायों द्वारा हिंदू मुसलमानों को भड़काते रहे एक दूसरे के खिलाफ। इससे क्या हुआ, धीरे धीरे सांप्रदायिकता की भावना पनपने लगी। अगला परिणाम इसका कह सकते हैं हम लोग, भारतीयों का उन्मुख आर्थिक शोषण। यानी भारतीयों का एक अलग ढंग से शोषण करने लगे। शोषण तो पहले भी करते थे, लेकिन अब तरीका बदल गया। देखिए, कंपनी के शासनकाल की आर्थिक नीति के विषय में कहा जा सकता था कि एक व्यापारिक कंपनी भारत से अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने का प्रयास कर रही थी। कंपनी के विरुद्ध शिकायत होने पर गवर्नर जनरल पर महाभियोग चलाया जा सकता था, लेकिन अब ब्रिटिश सरकार के हाथों में शासन आ जाने से महाभियोग की संभावना समाप्त हो गई और जाँच की भी प्रक्रिया नहीं रही। इंग्लैंड के समस्त व्यापारियों और पूंजीपतियों के लिए भारतीय बाजार खोल दिया गया और इस प्रकार भारत का अनियंत्रित आर्थिक शोषण आरंभ हुआ। पहले क्या होता था, पहले ये होता था कि चूँकि ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में शासन का नियंत्रण था, तो जो गवर्नर जनरल होते थे, अगर उनके खिलाफ कोई शिकायत या ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ कोई शिकायत दर्ज होती थी तो उस पर कार्रवाई होती थी, महाभियोग चलाया जाता था और कार्रवाई होती थी। लेकिन अब चूँकि ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से नियंत्रण ले लिया गया है और पूरा नियंत्रण ब्रिटिश संसद के हाथ में है, तो अब महाभियोग की कोई संभावना नहीं थी। और अब क्या किया गया कि भारतीय बाज़ार जो था वो ब्रिटेन के सभी व्यापारियों और पूंजीपतियों के लिए एक प्रकार से खोल दिया गया और वे यहाँ पर आने लगे और यहाँ पे जमकर आर्थिक शोषण शुरू हो गया। अगला परिणाम हम कह सकते हैं भारतीयों के प्रति प्रतिशोधपूर्ण दृष्टिकोण। यानी अंग्रेज़ों ने अब एक प्रकार से एक अलग भावना अपने अंदर विकसित कर ली भारतीयों के प्रति। कौन सी भावना? प्रतिशोधपूर्ण, यानी बदले की भावना अंग्रेज़ों के अंदर आ गई कि हमें भारतीयों से बदला लेना है। अब देखिए क्या करते थे इसके लिए। 1857 की क्रांति के कारण अंग्रेज अधिकारी वर्ग में एक प्रतिशोधपूर्ण भावना का विकास हुआ जो प्रजातीय दृष्टिकोण पर आधारित था। वह स्वयं को उच्च और भारतीयों को निम्न प्रजाति का मानते थे। अब थोड़ा सा असंतोष होने पर भी वह भारतीयों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई करते थे। वह शिक्षित भारतीयों से घृणा करते थे और सामान्य जनता से उनका कोई संपर्क नहीं था। वह सदैव भारतीय हितों पर इंग्लैंड के हितों को वरीयता देते थे। मतलब ये होगा कि अब भारत के हितों को बहुत ज़्यादा वो ध्यान में नहीं रखते थे। वो तो महारानी विक्टोरिया ने घोषणा पत्र सिर्फ भारतीयों के असंतोष को दूर करने के लिए किया था, बाकी आर्थिक शोषण तो अभी और भी जमकर वो करने लगे थे। जो जन जन सामान्य था उनसे अधिकारियों का, ब्रिटिश अधिकारियों का कोई संपर्क नहीं रहता था। जो भारतीय शिक्षित वर्ग थे उनसे भी ब्रिटिश अधिकारी कहीं ना कहीं अब घृणा करने लगे थे, नफरत करने लगे थे।
और अगर कोई भारतीय अधिकारी या सैनिक छोटी सी गलती करता था तो उसके लिए कठोर दंड उसको देते थे, मतलब बदले की भावना अंदर आ गई थी। फिर अगला और लास्ट प्रभाव हम लोग कह सकते हैं या परिणाम कह सकते हैं, भारतीय भारतीय राज्यों के प्रति नीति में परिवर्तन आया। अब देखिए क्या क्या परिवर्तन आया। 1857 के विद्रोह में अंग्रेजों को भारतीय राज्यों की शक्ति का आभास हो गया था। वस्तुतः उनके समर्थन के कारण ही भारत में अंग्रेजी राज की रक्षा हो सकी थी। बहुत सारे राज्यों ने अंग्रेजों की सहायता की थी, वही चीज़ यहाँ पे कही जा रही। साथ ही अंग्रेजों को यह भी ज्ञात हो गया था कि उनकी विस्तारवादी नीति के कारण ही भारतीय राजाओं तथा नवाबों में असंतोष था। इस परिस्थिति में अंग्रेजों ने देशी राज्यों के प्रति अपनी नीति में परिवर्तन किया। अब राजाओं को आश्वासन दिया गया कि उनके राज को किसी भी आधार पर छीना नहीं जाएगा। विद्रोह के काल में जिन राजाओं ने मित्रता का व्यवहार किया था उन्हें पुरस्कृत किया गया। अवध के तालुकदारों को जिन्होंने विद्रोह में भाग लिया था क्षमा कर दिया गया और उनको उनकी जागीर लौटा दी गई। तो ये सारे परिणाम हैं 1857 की क्रांति के। इसको आप प्रभाव बोल सकते हैं, परिणाम बोल सक बोल सकते हैं। अब देखिए अगला वीडियो आएगा, वो भी 1857 की क्रांति पे होगा और वो लास्ट वीडियो होगा 1857 की क्रांति पे। उस, उसमें हम लोग बात करेंगे 1857 की kranti ka swaroop कैसा था। जैसे कोई कहता है कि ये राष्ट्रीय आंदोलन था, कोई कहता है प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, कोई कहता है राष्ट्रीय विद्रोह था, कोई कहता है सैनिक विद्रोह था, कोई कहता है हिंदू मुसलमानों का षड्यंत्र था। तो इस पर हम लोग चर्चा कर लेंगे, फिर आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा, तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो।